एक बहुत अच्छी काहानी मैं आपको सुनाते हूँ कि देखें नजरिया क्या होता है, अच्छी सोच क्या होती है एक बस्टॉप पे दो माता और बेटे खड़े दो यानि एक तरफ एक माता उसका बेटा है एक तरफ एक माता उसका बेटा है उनके सामने एक व्यक्ती कचरा उठा रहा है जो पंदने एक माता ने अपने बच्चे से कहा, देखो, इसलिए मैं तुमसे कहती हूँ पढ़ने के लिए, नहीं पढ़ोगे तो ऐसे बनोगे, वहाँ दूसरी माता खड़ी थी दूसरी माता ने अपने बच्चे से का मैं इसी लिए तुम्हें पढ़ने को कहती हूँ तुम अगर सही से पढ़ाई करोगे अच्छे कार करोगे तो तुम इन जैसों की मदद कर सको कि दोनों माता हैं अपने बच्चे को पढ़ने को ही कह रही है लेकिन एक पढ़ाई के साथ साथ क्या सिखा रही है और एक पढ़ाई के साथ क्या इस सोच और नजरिये की बात है कि आप दुनिया को किस नजर से देखते हैं उसने दुनिया को किस नजर से देखा कि क्या मैं ल लेकिंगे मेरा भळावस हो जाए और उन्होंने किस नजर्ये से देखा कि अगर मैं कुछ बन गया तो मैं क्या अज्छा कर दो है तो भगवान कहते हैं खुद को बदलो दुनिया आपने अप बदल जाएगा हम उसको नहीं बदलते हम दुनिया बदलेंगे